जय श्री कृष्णा। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी अपनी गार्डनिंग अच्छे से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ मैं इन खूबसूरत फूलों के साथ जो कि अब खिलने लगे हैं और सर्दियों की जो बहार है अब वो हमारे गार्डन में बहुत जल्दी देखने को मिलेगी। और जो लोग मेरी वीडियोस देखते हैं, जो सब्सक्राइबर्स मेरी वीडियो देखते हैं, उनको पता है सर्दियों में कितनी अच्छी फ्लावरिंग होती है। बहुत सारे फूल होते हैं ऐसे जो मेरे गार्डन में खिलते हैं और आप लोग उन्हें देखकर खूब इंजॉय करते हैं, मेरी गार्डनिंग इंजॉय करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो होने वाला है रियो प्लांट के ऊपर, क्योंकि आपका रियो प्लांट अभी कुछ इस तरीके से ख़राब हो रहा होगा जैसा कि मेरा हो रहा है। मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। तो देखिए, ये अभी देखने पर तो आपको ऐसा दिख रहा है कि जैसे काफ़ी घना बुशी है, इसको क्या हुआ, ये तो काफ़ी हेल्दी है। तो फ्रेंड्स जी हाँ, ये बहुत अच्छा है, बहुत हेल्दी प्लांट है, कुछ नहीं हुआ है इसको। आप, आपका भी अगर प्लांट इस तरीके से दिखे तो आप बिल्कुल भी मत घबराइएगा। और एक मिनट मैं आपको दिखाती हूँ अभी कि ये बुशी तो दिख रहा है, लेकिन अब आप ज़रा इधर से देखिए, जब मैं आपको दूसरी तरफ से दिखाती हूँ तो ये कुछ ऐसा दिखता है। तो मैंने कुछ कटिंग लगाई थी रियो की और उसके बाद ये कुछ इस तरीके से एक तरफ से घना और एक तरफ से इस तरीके से हो गया। और अब जैसे जैसे ठंड आएगी तो तो ये ख़राब होने लगेगा और इस तरीके से ब्रांचेस भी डाउन होने लग जाएगी, पौधा खूबसूरत नहीं दिखेगा। तो फ्रेंड्स, आपको इसकी खूबसूरती को मेंटेन करने के लिए कुछ करना पड़ेगा और वो क्या करना है वही मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन और पर प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंच सके और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, फ्लावर्स एंड किचन गार्डन, वहाँ पर भी मैं अपने गार्डन से रिलेटेड फोटोज़ एंड वीडियोज़ डालती रहती हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको ये दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि आपको जो ये ब्रांचेस आपको दिख रही हैं और छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स भी देखिए बन रहे हैं, तो जो ब्रांचेस हैं इनको थोड़ा सा छोड़ के, ताकि उनमें से न्यू शूट्स निकल सके, नए पौधे निकल सके, उतना ही आपको काटना है। देखिए, मैं पूरा सिरे से नहीं काट रही हूँ ब्रांचेस को, सिर्फ कुछ कुछ छोड़ रही हूँ ताकि इन्हीं में से छोटे-छोटे प्लांट्स निकलेंगे। तो क्योंकि मैंने पहले कटिंग लगाई थी ना, तो उनमें से देखिए इस तरफ आपको दिख रहा होगा कि कुछ प्लांट्स निकल चुके हैं। यही प्लांट आगे चल के इस पौधे को घना करेंगे। तो मैं यहाँ पर गोलाई में काट लेती हूँ, क्योंकि जैसा मेरा पॉट है मैं उसी हिसाब से काटूंगी। अगर आपका पॉट शैलो पॉट है तो जितना उसका आकार है उतनी ही कटिंग करिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं कटिंग कर देती हूँ, आपको भी इसी तरीके से कटिंग करना है। और अपने प्लांट को जो है खूबसूरत बनाने के लिए सबसे पहले उसकी कटिंग प्रूनिंग। जब भी सीज़न चेंज होता है ना तो पौधों में कुछ ना कुछ चेंजिंग होता ही है। और इस तरीके से अगर आपका रियो का प्लांट भी थोड़ा ख़राब हो रहा है तो आप भी ये काम तुरंत कीजिए। बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए कि हम इन कटिंग को कहाँ लगाएंगे, क्या करेंगे, बहुत हार्डी प्लांट है, फिर से ग्रो हो जाएगा। अगर आपके पास जगह है तो कटिंग लगाइए, वरना फेंक दीजिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है।
ऐसा नहीं है कि आप ये भी मत सोचिए कि अगर हम कटिंग कर देंगे तो पता नहीं ये फिर से रीग्रो होगा कि नहीं होगा। फ्रेंड्स, बहुत हार्डी प्लांट है, आसानी से ग्रो होगा। इनमें से मैं कुछ कटिंग भी आपको लगा के दिखाने वाली हूँ, क्योंकि मैं एक पॉट और रेडी करूँगी इसका। मैंने ऑलरेडी दो हैंगिंग बास्केट इस प्लांट की बनाई हुई है, जो कि मैं माफ़ कीजिए इस वीडियो में शेयर नहीं कर पाई, लेकिन मैंने अपनी काफ़ी पिछली जो वीडियोज़ हैं उनमें शेयर किया हुआ है, तो आप उनको अगर देखना चाहते हैं तो उधर जा कर के देख सकते हैं, दूसरे वीडियोज़ में है वो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है अब आपको दूसरा काम करना है कि जितने भी डेड लीव्स हैं, यानी कि जो मुरझाए हुए पत्ते हैं, सूखे पत्ते हैं, सब इसमें से निकाल दीजिए, क्योंकि अब सर्दियाँ आएगी, सर्दियों में जब हम पानी डालते हैं तो हमें दिखता भी नहीं है कि पानी इसमें सूखा है या नहीं, क्योंकि काफ़ी घना पौधा होता है और पत्ते रहेंगे तो और नहीं दिखाई देगा। दूसरा ये कि जो धूप होती है वो सीधी जड़ों तक नहीं जाती है, पत्ते जब बीच में रहेंगे तो एक तरीके से मल्चिंग हो जाती है, तो अभी हमें सर्दियों में मल्चिंग नहीं चाहिए, पौधे में बिल्कुल भी मल्चिंग नहीं चाहिए। तो जितने भी पत्ते सब हटाइए ताकि मिट्टी तक धूप जाए और उसकी जड़ों को भी धूप मिले और उसकी मिट्टी भी थोड़ी सूखे। तो अब देखिए यहाँ पर ये जो छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स हैं ये बन रहे हैं, तो हमें इसे एज इट इज़ छोड़ देना है। इनको मैंने इसलिए कट नहीं किया क्योंकि ये ज़्यादा बाहर की तरफ हैंग नहीं हो रहे हैं, ये बीच में ही ग्रो हो रहे हैं, और ताकि मेरे पौधे की खूबसूरती भी बनी रहे इसलिए मैंने छोड़ दिए। यहाँ पर देखिए काफ़ी ब्रांचेज मैंने कट कर दी, वही मैं दिखा रही हूँ आपको कि मैंने सिर्फ पॉट की साइज़ के हिसाब से और गोलाई के हिसाब से ही मैंने जो है प्लांट को कट किया। और देखिए कितनी सारी कटिंग्स निकल गई है। अब यहाँ पर देखिए मैंने ये कुछ छः या पाँच इंच का गमला है, छः सात पाँच पता नहीं कितना है, मैंने नापा नहीं है। बाकी हाँ इतना छोटा पॉट है, इसी में मैं कुछ प्लांट लगाऊंगी और उसकी कटिंग मैंने यहाँ पर ले ली है। नीचे से पत्ते साफ़ किए हैं इस कटिंग के नीचे नीचे की साइड से, और पत्ते साफ़ करने के बाद मैंने इसकी कुछ स्टेम्स को तोड़ा भी है क्योंकि काफ़ी लेगी स्टेम्स थी, इतनी लेगी स्टेम्स हमको नहीं चाहिए। और इसकी कटिंग तो आप सिर्फ मिट्टी में ऐसे ही टच करके भी लगा देंगे तो भी आसानी से चल जाएगी। तो कुछ कटिंग्स यहाँ पर मैंने ले ली है और बहुत ही खूबसूरत डबल कलर में दिखने वाला ये जो प्लांट है, ये आप इसे इंडोर भी प्लेस कर सकते हैं, आउटडोर भी प्लेस कर सकते हैं। बहुत हार्डी है, सेमी शेड एरिया में भी चल जाएगा, शेड एरिया में भी चल जाता है, फुल सनलाइट में भी चल जाता है। तो बहुत ही खूबसूरत और मेरा फेवरेट प्लांट है, मेरे फेवरेट प्लांट में से एक है ये, क्योंकि इस प्लांट को ना ज़्यादा खाद चाहिए, ना ज़्यादा इस प्लांट को अगर एक दो दिन पानी ना भी मिले तो भी ये सर्वाइव कर जाता है, गर्मियों में भी, गर्मियों में भी। लेकिन इतना मत ज़्यादा लंबा समय खींचिएगा कि सूख जाए। लेकिन हाँ, सूखने के बाद भी अगर आप इसमें पानी देंगे तो फिर से चलने लगेगा। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही हार्डी और बहुत ही डेकोरेटिव प्लांट है और बहुत ही कलरफुल प्लांट है। इसकी सारी स्पेशलिटी है इसमें। और देखिए यहाँ पर मैं अप-, अपनी कटिंग्स जमा देती हूँ। आधा पॉट ही मैंने अपना सॉइल मिक्स का भरा है और सॉइल मिक्स यहाँ पर लिया है मैंने पचास percent garden soil, thirty percent compost, twenty percent construction sand.
कंस्ट्रक्शन सैंड की मात्रा आप जितनी ज़्यादा रखेंगे टेरेस गार्डनिंग में, उतना ही बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। पानी पॉट में रुकना नहीं चाहिए, चाहे आपको डबल पानी डालना पड़ जाए, कोई बात नहीं, लेकिन पानी ज़्यादा पॉट में रुकना नहीं चाहिए, पौधा ख़राब हो जाता है। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ना ऐसे ही रखने पर, बट अभी इसमें हमें और भी काम करना है। तो मैंने इस तरीके से देखिए नीचे से पत्ते हटाए, काफ़ी लंबी स्टेम थी तो उसको थोड़ा छोटा किया, बस ऐसे ही कर दिया बिना कैंची के ही, क्योंकि ये प्लांट को का कोई नियम नहीं है कि आपको कैंची से ही कट करना है। कैंची से तो उस समय मुझे बहुत सारा कटिंग करना था, इसलिए मैंने कटिंग किया। अब यहाँ पर मैं साइड में ऐसे गेप कर करके मिट्टी डाल दूँगी। मिट्टी मैंने सूखी मिट्टी ही ली है, गीली मिट्टी में पौधा लगाने में प्रॉब्लम आती है। आप भी सूखी मिट्टी का ही उपयोग करें और लास्ट में अच्छे से पानी दे दें। आप इसे एक दो दिन शेड एरिया में भी रख सकते हैं, फिर पूरी धूप में रख दीजिए। और मैं तो कुछ नहीं, जहाँ मैंने लगाया है ना मैं वहीं छोड़ दूँगी। जब ये अच्छे से ग्रो होने लगेगा तो फिर मैं इसे उठा करके मुझे जहाँ रखना है वहाँ रख दूँगी। और फ्रेंड्स, इसके स्टार्टिंग में जब ये पौधा सेट होता है तो अपनी कुछ पत्तियाँ ये लीव्स डाउन करता है, यानी कि पत्तियाँ ड्रॉप करता है, तो बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा। कुछ पत्तियाँ ये जो नीचे की तरफ होती है वो झड़ेंगी इसकी, तो टेंशन मत लीजिएगा, कटिंग आसानी से चल जाएगी। इसकी कटिंग पाँच से दस दिन के बीच में ही चलना, वैसे तो ये एक से दो दिन में ही चलना स्टार्ट हो जाती है, लेकिन पाँच से दस दिन मैं आपको गारंटी के साथ कहती हूँ ये चलना स्टार्ट हो जाएगी। दस दिन में तो आपको इसमें ग्रोथ भी दिखने लग जाएगी। तो बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही कलरफुल, बहुत ही वेरीगेटेड ये प्लांट। देखिए ये मैंने थोड़ा बड़ा प्लांट ले लिया ना, तो आपको मिट्टी डालने के बाद थोड़ा सा हाथों से प्रेस करना है। इस तरीके से प्रेस करने के बाद आप इसमें पानी दीजिएगा। फ्रेंड्स, बहुत ही खूबसूरत, कलरफुल, वेरीगेटेड और डेकोरेटिव प्लांट है ये। बहुत ही हार्डी प्लांट है, बहुत ही, मैं इसकी जितनी की तारीफ़ करूँ उतना कम है। बहुत ही बढ़िया प्लांट है। बस अब इसमें पानी दे देंगे, सेमी शेड एरिया में रखेंगे। दस दिन में ये हमारा बुशी प्लांट रेडी है। तो मैंने आपको एक ही वीडियो में आपको बुशी प्लांट कैसे बनाना है, आपको इसके साथ क्या करना है अभी काम। हाँ, आप चाहे तो जिस प्लांट की आपने कटिंग की है ना उसमें फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, कोई भी compost, kitchen compost, vermi compost, cow dung compost दे दीजिए, वो और अच्छे से बूस्ट करेगा। I hope आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन और पर प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्णा।